अलो दोस्तों गुड मोरीं गाड़ी वेलकम बैक टू माई नियो ब्लोग और आज फिर से एक नहीं ब्लोग में आप सभी का स्वागत है दोस्तों मेरा नाम है मुहमद आसीप और आज हम बात करेंगे जूम कार को लेकर के दोस्तों अगर आपके पास कोई प्राइवेट कर सकते हैं आपकी गाड़ी की जो भी आपकी गाड़ी का यह महीं आता है वह उससे निकलता रहेगा और भी आपको थोड़े बहुत पैसे बच जाएंगे तो दोस्तों इसको लिकर के काफी ज़्यादा भाईयों के कॉमेंट थे कि आसीप भाई इसका फुल लिटेल में नचावख ज 1994 क रखाना तो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं इस्टार्ट अ को को दोस्तों सबसे पहले बात करनीं में जुमकार कि क्या है जुमकर कैसे काम करता है और प्राइवेट गाड़ी को ही क्यूं लेता है उसके अंदर commercial गड़ियां क्यों नहीं चलती है और जो लोगों के प्राइवेट गाड़ी वालों के ज्यादा था कोश्चन रहते हैं कि मेरी प्राइवेट गाड़ी है एक भी कल मेरे को एक बाई ने कॉमेंट किया था क्या से भाई मुझे सावारी में गाड़ी लगानी है उसको बाई को मैंने मना किया क्या बाई तेरी गाड़ी जो प्राइवेट है वो सावारी के अंदर नहीं लगेगी तो भी उसने ट्राइ किया वाड़ों ही सामने आया फिर भी मुझे बाई ने इस्टाग्राम पर फोटो भी वेजा उसका इमेज पिच्चा डाला उसके बा अपनी जेब से पढ़ रहे हैं तो इस कंडिशन में आप चाहते हैं कि मेरी जो गाड़ी का इमाई है वो कम से कम कई ऐसा काम मिल जाए कोई ऐसा प्लेटफोर्म हो जो कि कम से कम गाड़ी का इमाई तो निकाल सके तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा प्लेटफोर्म लेकिया ह है अब इन में सबसे पहले आपको topics समझ लेना है जान लेना इनको गाड़ी देने से पहले इसको किस जगे आपको आपको जूमदेंगे आपने लैप टॉप पके अंदर अपने PC के अंदर सारा कुछ चेक कर सकते हैं किस टाइप की condom environment conditions होती है क्या rules unfollows होते हैं जो हमको करने पड़ेंगे तो यहाँ पर मैं आपको बदा दूँ आप Google Play Store पर जाएंगे वहाँ पर आपको Zoom Car Host नाम की एक application मिलेगी Zoom Car Host उस application को डाउनलोड करने के बाद आपको अपना नाम, mobile number, mail ID अपना account sign up कर लेना है गाड़ी के जो भी documents होते हैं वहाँ पर फिल करने के आते हैं वो आपको फिल कर देना है insurance होगा, RC book होगी और एक दो paper जो भी हो वो आपको आदार card, bank card इस type की details शो करनी होगी bank account से लेकर के जो भी चीज़ें वहाँ पर फिल कर देना है फिल करने के बाद आपको zoom car की तरफ से एक call आजाएगा call आने के बाद कुछ questions होंगे आपके, कुछ inquiry करेंगे वो जो भी आपके question वो question करेंगे, उनको आपको answer दे देना है, वहाँ पर आपको सारी चार्मेंट कंडिशन बता दी जाएगी उसके बाद उनका एक बंदा आएगा आपके location पे, आपके address पे आपके घर के पास जहां भी आप रहते हैं, जो भी आप उस application में आपका अपना address फिल करेंगे वहाँ पर उस बंदा आजाएगा आपकी गाड़ी का infection करने के लिए, गाड़ी का infection करने के बाद आप अगर agree होते हैं, ready होते हैं, गाड़ी अपनी देने के लिए, तो वहाँ पर आपके गाड़ी के अंदर एक GPS device और एक control device गाड़ी के अंदर फिट कर देंगे, फिटिंग करने के बाद आपकी जो आपके अंदर जो mobile के अंदर आप जो application होगी, वह आपकी गाड़ी को control करेगी, control करने का मतलब यह है, कि आप जब अपनी गाड़ी list करेंगे, किसी को rent पे देना है, तब आप अपनी गाड़ी उनकी टर्मेंट कंडिशन के हिसाब से, आप अपने हिसाब से नहीं कर सकते, अपने हिसाब से आपको पहले ही बताना होगा, जैसे कि आपको ट्रिप पे जाना है, कहीं पर आपको जाना है, एक दिन, दो दिन, चार दिन के लिए कहीं जाना है तब आपको यह चीज पहले ही इंफॉरम करने होगी कि हमें अपने गाड़ी को दो दिन, के तीन के लिए हमको कहीं ट्रिप पर जाना है अपनी गाड़ी melee दिए तो इस टाइम पर आपनी गाड़ी को करेंगे वहां पर लिस्ट नहीं करेंगे तो भूँआ पर आपको परमिशन आईगी तो उस परमिशन को आप सेप्ट कर सकते हैं दूसरी को यहां पर आपको payment की के आपको payment termine conditions rules and followed सारी कुछ आपको चेक कर ले है आपको अच्छा लगता है आप अपनी गाड़ी देना तो आप आपको अच्छा नहीं लगता है तो आपकी गाड़ी आप को नहीं देनी है यहां पर simple चीजिज जो लोग गाड़ी को अपनी जो गाड़ी है उसको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं उसको अच्छे से चाहते हैं तो इस चीज के बारे में मैं उनको कह दूँ अगर इस टाइप के लोग हैं कि अपनी गाड़ी से बहुत ज़्यादा प्योपत करते हैं बहुत ज़्यादा चाहते हैं उसको जानते हैं इसलिए इसको कह रहा हूं क्यूंकि इसमें जो भी रेंट पर गाड़ी लेगा वो गंदी भी पहुत छोड़ जाते हैं कुछ भी करते हैं आपकी काड़ी की हालत खराब कर देते हैं यह जैसी गाड़ी आपको रिटन मिलने वाली नहीं है यह चीज मैंने पहले वा गाड़ी है ना उसकी टर्म इन कंडिशन अगर गाड़ी की कुछ भी एक्सिंट होता है नहींवे कुछ यह सीम्पल तरी समझ लिए गजांपल के तोर पे अगर आपकी गाड़ी का एक्सेंट होता या इस क्रेच पड़ी आते हैं तो वह जो काम होगा ना यह तो आपको जूम पॉलिसी एंड फॉलो रूल्स सबके हर गाड़ी पर डिफरेंटली होते हैं आप अपनी पॉलिसी जरूल चेक कर लें क्या रूल्स हैं क्या टर्मेंड कंडिशन है उसको चेक करे बीना आपको नहीं देनी है अगर आप जो बीना चेक करे आप दे देंगे तो फिर इसके जिम करना दूसरी एक बात करनों यहां की पेमेंट की पेमेंट जो भी होता है वीकली होगा या फिप्टीन डे होगा या फिर मॉंतली का पेमेंट होगा आप कितना अपना गाड़ी को ट्रेक कर सकते हैं अपने मोबाइल के अंदर सिंपलती समझ लिए अगर कोई बंदा दिल्ल इस लगा होगा जिसका कंट्रोल आपके पास भी होगा और जूम कार पाले के पास भी है तो इस कंट्रोल से आप अपनी गाड़ी को लॉक कर सकते हैं अनलोक कर सकते हैं गाड़ी की लोकेशन ट्रेस कर सकते हैं कि हमारी गाड़ी कहां जा रही है कहां खड़ी है किस जगे कारी कुछ डिप्रेंट्ली होती है चूमकार के उपड़ हो गाड़ी रेंट पर होली दे रहा है यह फिर लॉंग ट्रिप पर तरह वो और पर आपकी गाड़ी की सिश्वेशन पर आपकी डिमाइड के पैसे कमा के आपको पर monthly weekly जो भी होगा आपका payment आता रहेगा सीधा आपके bank account में पर यहाँ पर एक चीज आप समझ लीजिए आपकी गाड़ी में scratch भी पड़ सकते हैं आपकी गाड़ी का bumper भी तूड़ सकता है anyway कुछ भी हो सकता है क्योंकि in future आगे का कोई भी नहीं बता सकता जो बंदा लेके जा रहा है उसको खुद को नहीं मालूँ है आगे क्या होगा तो जे समझ लीजिए कोई बंदा अच्छे से काम के लिए निकला पर रास्ते में हो गया कुछ बड़ा कान तो यह चीज है आपको भी नहीं मालूँ फोन को भी नहीं मालूँ तो अगर आप प्राइवेट गाड़ी से पैसे कमाने की प्लानिंग कर रहे है तो आप इस प्ल विविव आएं बहुत ज्वादा खराब भी आएं बहुत जब ज़्यादा अच्छे भी आएं मैंने जब इसके चीज के बारे में रिसर्च की तो कुछ लोगों का कहना है बहुत खराब प्लेटपर में बढ़ कुछ लोगों का कहना यह है कि जो लोग अपनी गाड़ीओं पसंद नहीं करते हैं उनको देख नहीं करते हैं उनकी इफाज़त नहीं कर सकते उनके लिए पड़ी रहती है तो उन लोगों के लिए प्लेटवर्म बेस्ट अपसान है पैसे भी कमा के देगी मुंध्ली का अनिंग आता रहेगा या फिर विकली का जो भी होगा वह एक गंट यह हो सकते हैं सीजन वाई सीजन डिमांड के हिसाप से आपकी गाड़ी किस कंडिशन की है कितने मॉडल यह कितने पुरानी है इन सारी चीज़ों के बाद आपको एक प्राइस रेटर चेंज होते रहते हैं आप आराम से आप मुंध्ली का मैक्सिमम बीस से पच्चीस जार पंद्रा से बीस हजार तो मैक्सिमम आप निकाली सकते और इतना ही गाड़ी का आपका यह माई आएगा तो यह चीज़ सोच के आप अपना प्लान कर सकते हैं मेरे पास कॉंटेट आए तो इस चीज़ को लेकर के मैंने आज का कॉंटेंट आपको दो दोस्तों मैं आपको ए लाइसन्स नमबर भी लगा होगा तो उस लाइसन्स नमबर का आपका एकसपार हो सकता है इस कंडिशन के अंदर यहां पर आपको इस चीज़ के बारे में भी सोचना है कि कुछ शीडियो के अंदर ऐसे रूल से जहां पर चार से पांच या आट से दस बार अगर उनलाइन आजाता है या कुछ रूल तूड या दें वहां पर आपका लाइसन्स को केंसल कर दिया जाता है इस चैस विशन में आपको यह वाली टर्मेंट कंडिशन के बारे में जरूर सोच ले ला है तो दोस्तों फिर दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था फिर मिलेंगे नेस्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए जैन जैवारा